हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, staff selection commission के तरफ से लिए जाने वाले सभी परीक्षाओं के लिए कमीशन ने एक नया नियम लागू किया है और अभी से जितने भी कैंडिडेट्स SSC के कोई भी एग्जाम को अटेंड करने जाएंगे उन सभी कैंडिडेट्स को ये नियम पालन करना होगा। आयोग ने इस नियम को लेकर एक नोटिस भी जारी किया है जिसके बारे में अभी मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। अगर आप भी SSC में जॉब लेना चाहते हो या फिर आपने SSC के किसी भी भर्ती के लिए अप्लाई किया है, आपका एग्जाम होने वाला है, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें ताकि आपको भी उस नियम के बारे में आपके परीक्षा से पहले पता चल जाए। अगर आप इस नियम को जाने बिना SSC के किसी भी एग्जाम को अटेंड करने चले जाते हो और वहां जाने के बाद अगर आपको इस नियम के बारे में पता चलता है तो हो सकता है आपका एग्जाम डिस्टर्ब हो जाए और आपको अपना एग्जाम के लिए सफिशियंट टाइम नहीं मिल सके। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहें हमारे साथ। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, SSC ने 18 जून 2024 यानी कि आज से एक दिन पहले एक नोटिस जारी करके इस नए नियम के बारे में बताया है। और ये नया नियम क्या है, चलिए इस नियम के बारे में जानते हैं। तो इस इंपॉर्टेंट नोटिस में लिखा हुआ है, candidates to kindly note that commission has decided that no bio break will be allowed during conduction of exam. इसका मतलब यह है कि आयोग ने निर्णय लिया है कि जब आपके परीक्षा का संचालन होगा उस टाइम आपको बायो ब्रेक की अनुमति नहीं दी जाएगी, यानी कि आपको वॉशरूम यूज करने का अनुमति नहीं दिया जाएगा। तो अब से SSC के किसी भी एग्जाम में अगर आपको एग्जाम के टाइम वॉशरूम जाने का जरूरत पड़ जाता है तो आपको वॉशरूम जाने नहीं दिया जाएगा। और अगर आप वॉशरूम जाते हो तो वॉशरूम जाने के बाद आपको फिर से एग्जामिनेशन हॉल में एंटर करने नहीं दिया जाएगा। तो आप ये सुनिश्चित कर ले कि अगर आपको वॉशरूम यूज करना है तो एग्जामिनेशन हॉल में एंटर करने से पहले, यानी कि आपका बायोमेट्रिक अटेंडेंस होने से पहले आप वॉशरूम यूज कर ले। वॉशरूम यूज करने के बाद ही आप एग्जामिनेशन हॉल में एंटर करें, क्योंकि एक बार बायोमेट्रिक अटेंडेंस होने के बाद आपको एग्जामिनेशन हॉल से बाहर निकलने नहीं दिया जाएगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। यही एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो आप लोगों के साथ शेयर करना था। अगर आगे भी आपको SSC से जुड़े इस तरह के इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे नए वीडियोज के नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ज़रूर रख ले। धन्यवाद।